नारायन नारायन हमसे चुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चानल को और बेल आइकन पे क्लिक करें नारायन नारायन आज निरजला एक आदशी और आज की दिन बहुत लोग वास रखते हैं उपमाने समेब नज़्दिक वास याने डेठना समीघ माता पिता के से इसलिंए उचिस्कारात्मत सब्दों का प्रूब करना है मुपवास करना है आघ्म है और मत्रों की शक्ति ना पेसलिए छिए सिर्फ शामी और और अपने जीवन को जैकपोट और चमतकारों से लबालभ देजिए अरए धन्यवाद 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 अईसा सुना है कि कई लोग जल भी ग्रहन नहीं करेंगे और एकादर्शी का बत करेंगे अपने अपने थाव अपना अपना निश्वास आज एकादर्शी का तुम हम खाने के प्रति व्वास करेंगे वह आपकी अपनी व्यवस्था पर ने फरकता है पर इस एकादर्शी को कुछ इस तरह मनाते हैं कि आज दिन भर में हम सही उचित्सकारात्मक्षब्दों का ही प्रव करेंगे और करने के बाद रात को आत्मचिंतन करेंगे कि क्या परिवर्तन आपको महसूस हुआ है जब आपने ये उप्वास किया है और फिर कल ग्रम मुरत की विला में हमारे साथ शेयर करें ताकि लोगों को महत्व समझ में आएं कि शब्द हाकिकत में मंत्र है यहीं संदेश वारंबार देना चाहते हैं आप सब्सक्राइब कि हर एक शब्द की भी तर चाहें वो फोस्टीब हो चाहे है NAKARAत्म। और जा से भरपूर है n अच्छी लोग अच्छी वस्त्रों आपके जीवन में परवेश करने लगती हैं चोईस आपकी है सच मुझ में एकादशी मनाते हैं जो सच मुझ के एकादशी है आज उसे मनाते हैं एकादशी के लोग कि सिर्फ सही उच्छे सकारपूर शब्दों करना है और देखिए कितना शाम तक कितनी उजासे भर वह उखेंगे आप और ये भी मिश्चित हैं कि आज जब आप ये जो एकादशी का व्रत ऐस पर नारण शास्त्र करेंगे सही उच्छे शब्दों का इस्तिमाल के साथ तो कर जब गममुरत की बेला में आप नात्रा में बैठें उसकी पहले जो भी पीशुगत की अस्वस्ता से अस्वस्त हैं वो चेक करके बैठीगा निश्चित हैं आपका ग डिज़ोट कर दो अच्ठों करें ने ओूप झादें पो करेंखन ने जब खिना जैंने ते Cham şey